5 राज्यों में विधानसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान के साथ ही सियासी घमासान बढ़ गया है। किन किन राज्यों में हो रहे हैं चुनाव, कब कब होगा मतदान, कब आएंगे नतीजे और कहां वोटिंग से पहले ही फूटे पटाखे। सियासत से जुड़ी सभी अहम खबरों के लिए देखिए टॉप 9 चुनावी संग्राम।
देश के 5 राज्यों में विधानसभा चुनाव की रणभेरी बज गई है। उत्तर प्रदेश में 10 फरवरी से 7 मार्च के बीच 7 चरणों में मतदान होंगे, जबकि पंजाब, उत्तराखंड और गोवा में सिंगल फेज में 14 फरवरी को वोटिंग होगी। वहीं मणिपुर में 27 फरवरी और 3 मार्च को 2 चरणों में मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। सभी राज्यों के नतीजे 10 मार्च को आएंगे। यूपी में 10 फरवरी को पहले चरण का मतदान होगा, जबकि 14 फरवरी को दूसरा, 22 फरवरी को तीसरा, 23 फरवरी को चौथा, 27 फरवरी को पांचवां, 3 मार्च को छठे और 7 मार्च को सातवें चरण का मतदान होगा। चुनाव प्रचार के दौरान कोरोना गाइडलाइंस का पालन करना होगा। कोरोना संक्रमण को देखते हुए सभी राज्यों में वोटिंग के लिए 1 घंटे का अतिरिक्त समय दिया गया है। चुनाव आयोग ने 5 राज्यों की विधानसभा चुनाव में सुरक्षित मतदान के लिए कई बड़े ऐलान किए हैं। आयोग ने कहा है कि 15 जनवरी तक कोई भी चुनावी रैली, रोड शो, पदयात्रा या साइकिल बाइक रैली नहीं होगी। रात 8 बजे से सुबह 8 बजे तक चुनाव रैलियों पर प्रतिबंध रहेगा। सार्वजनिक स्थलों पर कोई नुक्कड़ सभा भी नहीं की जाएगी। 15 जनवरी के बाद चुनाव आयोग कोरोना के हालातों की समीक्षा करेगा। चुनाव की तारीखों का ऐलान होते ही सियासत भी तेज हो गई है। यूपी के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने कहा है कि चुनाव में अखिलेश यादव की हार पक्की है। वहीं अखिलेश ने पलटवार करते हुए कहा, 10 मार्च को यूपी से बीजेपी का सफाया हो जाएगा। कांग्रेस ने भी 4 राज्यों में सरकार बनाने का दावा किया है। चुनाव का ऐलान होते ही बीजेपी नेता धर्मेंद्र प्रधान ने ट्वीट किया, उत्तर प्रदेश समेत 5 राज्यों की 690 विधानसभा सीटों पर चुनाव संपन्न कराने के निर्वाचन आयोग की घोषणा का स्वागत करता हूं। बीजेपी का हर कार्यकर्ता लोकतंत्र के महापर्व को सफल बनाने के लिए संकल्पबद्ध है। मुझे पूर्ण विश्वास है कि प्रधानमंत्री जी की जन कल्याणकारी नीतियों और सुशासन पर जनता पुनः विश्वास दिखाएगी। यूपी में विधानसभा चुनाव का ऐलान होते ही कानपुर के पुलिस कमिश्नर असीम अरुण ने वीआरएस ले लिया है। असीम अरुण के कन्नौज सदर सीट से चुनाव लड़ने की चर्चा है। इसके साथ ईडी के ज्वाइंट डायरेक्टर राजेश्वर सिंह ने भी वीआरएस ले लिया है। उनके गाजियाबाद के साहिबाबाद से चुनाव लड़ने की चर्चा है। दोनों के बीजेपी के टिकट पर चुनाव लड़ने की संभावना है। सुहेलदेव भारतीय समाज के राष्ट्रीय अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर ने बड़ा दावा किया है। TV9 Bharatvarsh से बातचीत में राजभर ने कहा, एक हफ्ते के भीतर योगी सरकार के कई मंत्री अखिलेश यादव के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते नजर आएंगे। राजभर ने पीएम मोदी और सीएम योगी पर भी निशाना साधा।
जो ये सांड घूम रहे हैं योगी जी मोदी जी का, ये बड़ा मुद्दा है। इन्हीं की सरकार में न ये सांड पैदा हुए हैं, ये हिंदू मुसलमान करने में हो गए।
यूपी चुनाव में जिन्ना के बाद बाबर की एंट्री भी हो गई है। एआईएमआईएम के अलीगढ़ के जिला अध्यक्ष गुफरान नूर ने कहा है कि ओवैसी के पीएम बनने पर बाबर का राज स्थापित होगा। वे हरिद्वार में हुई धर्म संसद में मुस्लिम विरोधी बयानों पर प्रतिक्रिया दे रहे थे।
दलित मुस्लिम साथ चलेगा, दलित मुस्लिम साथ चलेगा।
अगर हमारे ओवैसी साहब प्रधानमंत्री बनते हैं तो आप देखिएगा बाबर जैसा शासन आएगा।
विधानसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान के बाद देहरादून में कांग्रेस मुख्यालय में पार्टी कार्यकर्ताओं ने जमकर आतिशबाजी की। इस दौरान उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत भी मौजूद रहे। रावत ने कहा कि उत्तराखंड की जनता लंबे समय से सत्ता बदलने का इंतजार कर रही है। अब चुनाव आयोग ने इसकी तारीख घोषित कर दी है।
देश में 24 घंटे में 1.5 लाख से ज्यादा कोरोना के केस सामने आए हैं। क्या है ओमिक्रॉन वेरिएंट के नए लक्षण? दिल्ली में बढ़ते कोरोना ग्राफ के बाद केजरीवाल सरकार ने क्या फैसला किया है? और महाराष्ट्र में कोरोना से निपटने के लिए सरकार ने नई गाइडलाइंस जारी की। कोरोना महामारी से जुड़ी सभी खबरों के लिए देखिए टॉप 9 ओमिक्रॉन अलर्ट।
देश भर में कोरोना वायरस और ओमिक्रॉन वेरिएंट का संक्रमण लगातार बढ़ रहा है। देश में 24 घंटे में कोरोना के 1.5 लाख से ज्यादा केस सामने आए हैं। महामारी की वजह से देश भर में 327 लोगों की मौत भी हुई है। वहीं 24 घंटे में ओमिक्रॉन के 348 नए मामले सामने आए हैं। अकेले महाराष्ट्र में ओमिक्रॉन के 133 नए केस मिले हैं, जबकि राजस्थान में 82 लोगों में ओमिक्रॉन वेरिएंट मिला है।
कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट से संक्रमित लोगों में कई तरह के लक्षण भी सामने आ रहे हैं। पहले जहां सर्दी, जुकाम, बुखार, सिर और बदन दर्द लक्षण थे, वहीं अब लोगों में डायरिया, वोमिटिंग और रात में तेज पसीना आने की समस्या ओमिक्रॉन के नए लक्षण के रूप में सामने आए हैं। इसके अलावा ओमिक्रॉन के लक्षणों में मांसपेशियों में दर्द, स्किन रैशेज जैसे लक्षण भी नजर आ रहे हैं। दिल्ली में कोरोना का ग्राफ तेजी से बढ़ रहा है। पिछले 24 घंटे में 20,181 नए केस सामने आए हैं। इस दौरान 7 लोगों की मौत भी हुई है। दिल्ली में कोरोना के एक्टिव मरीजों की संख्या 48,178 है और संक्रमण दर 19.6% हो गई है। दिल्ली में बढ़ते कोरोना के मामलों को देखते हुए प्रवासी मजदूर डर रहे हैं और अपने घरों को लौटने लगे हैं। कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए केजरीवाल सरकार ने दिल्ली सरकार के अस्पतालों में बेड बढ़ाने का फैसला किया, जिसके बाद दिल्ली सरकार के 14 अस्पतालों में 5,650 सामान्य बेड, 2,075 ICU bed और 8 कोविड केयर सेंटर्स में 2,800 बेड्स हो गए हैं। महाराष्ट्र में कोरोना की तीसरी लहर का असर सबसे ज्यादा दिख रहा है। राज्य में एक दिन में 41,434 मामले सामने आए हैं, जबकि महामारी की वजह से 13 लोगों की मौत हुई है। प्रदेश में कोरोना के 1,73,238 एक्टिव केस हैं। मुंबई में कोरोना के अकेले 20,318 नए केस मिले हैं और 5 लोगों की मौत हो गई है। शहर के अस्पतालों के 21% से ज्यादा बेड कोरोना के मरीजों से भर चुके हैं। महाराष्ट्र में कोरोना के तेजी से बढ़ते मामलों को देखते हुए राज्य सरकार ने कई कड़े प्रतिबंध लगाने का फैसला किया है। सरकार ने नई गाइडलाइंस जारी करते हुए रात 11 बजे से सुबह 5 बजे तक नाइट कर्फ्यू का ऐलान किया है। इस दौरान बिना इमरजेंसी किसी को भी घर के बाहर निकलने की इजाजत नहीं होगी। पूरे राज्य में स्कूल और कॉलेज 15 फरवरी तक बंद रहेंगे। तमिलनाडु में पिछले 24 घंटे में 10,978 नए कोरोना केस सामने आए हैं और 10 मरीजों की मौत हो गई है। कर्नाटक में इतने ही समय में 8,906 नए कोरोना के मामले मिले हैं और 4 लोगों की कोरोना की वजह से मौत हुई है। राजधानी बेंगलुरु में कोरोना संक्रमण दर 10% से ज्यादा हो गई है। उधर केरल में पिछले 24 घंटे में कोरोना वायरस के 5,944 केस सामने आए हैं। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में भी कोरोना का कहर जारी है।
उत्तर प्रदेश में कोरोना संक्रमितों की संख्या में इजाफा लगातार जारी है। पिछले 24 घंटे में राज्य से 6,411 नए केस सामने आए हैं। राज्य में फिलहाल 18,551 एक्टिव केस हैं। पड़ोसी राज्य उत्तराखंड में भी एक दिन में 1,560 नए मामले सामने आए और राज्य में 3,254 एक्टिव मरीज हैं। पूर्वी राज्यों में भी कोरोना कहर बरपा रहा है। पश्चिम बंगाल में पिछले 24 घंटे में कोरोना के 18,802 नए मामले सामने आए और इस दौरान महामारी से 19 लोगों की मौत हो गई। वहीं असम में पिछले 24 घंटों में कोरोना वायरस के 1,254 नए मामले सामने आए और 2 लोगों की कोरोना से मौत हुई। प्रदेश में एक्टिव केसों की संख्या 4,500 से ज्यादा है।
संसद में काम करने वाले कितने कर्मचारी हुए कोरोना संक्रमण के शिकार? ट्राई सिटी में कैसे हुआ कोरोना विस्फोट? गंगा सागर मेले में कोरोना से निपटने के लिए ममता सरकार ने क्या फैसला लिया है और दुनिया भर में कितने लाख लोग कोरोना वायरस के शिकार हुए हैं? देश दुनिया में कोरोना महामारी के बढ़ते खतरे से जुड़ी सभी अहम खबरों के लिए देखिए टॉप 9 कोरोना का कोहराम।
दिल्ली के संसद भवन में कोरोना विस्फोट हुआ है। जानकारी के मुताबिक संसद में काम करने वाले कम से कम करीब 400 कर्मचारी और सुरक्षाकर्मी कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। बताया जा रहा है कि 6 और 7 जनवरी के दौरान संसद में काम करने वाले कर्मचारियों में कोरोना संक्रमण की पुष्टि हुई है। चंडीगढ़, हरियाणा के पंचकूला और पंजाब के मोहाली में फिर कोरोना का बड़ा विस्फोट हुआ। चंडीगढ़ से 541, पंचकूला से 415 और मोहाली से 563 लोगों की कोरोना टेस्ट रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। ट्राई सिटी में शनिवार को 1519 नए केस सामने आए, जिसके बाद से इन जिलों के प्रशासन हालात से निपटने की तैयारियों में जुटे हैं। बिहार में कोरोना का संक्रमण तेजी से बढ़ रहा है। राज्य में पिछले 24 घंटे में 4500 से ज्यादा संक्रमित मिले हैं। पटना में भी शनिवार को कोरोना के नए मामले बढ़े। अगमकुआ के राजेंद्र मेमोरियल रिसर्च इंस्टीट्यूट में कोरोना ब्लास्ट हुआ है। संस्थान के 14 साइंटिस्ट और 10 कर्मचारी कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। इतने लोगों में संक्रमण के बाद संस्थान में हड़कंप मच गया। पंजाब के फिरोजपुर के डिप्टी कमिश्नर दविंदर सिंह की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। डिप्टी कमिश्नर फिरोजपुर में प्रधानमंत्री के काफिले को रोकने वाली घटनास्थल पर पहुंची MHA की जांच टीम के साथ वहां भी गए थे और जांच टीम के साथ अधिकारियों की बैठक में हिस्सा भी लिया था। दविंदर सिंह के संक्रमित होने के बाद चिंता बढ़ गई है। कोरोना के मामलों को देखते हुए पश्चिम बंगाल की गंगा सागर मेले ने प्रशासन की फिक्र बढ़ा दी है। कोलकाता नगर निगम गंगा सागर मेले में शामिल होने से पहले तीर्थयात्रियों और साधुओं का रैपिड एंटीजन टेस्ट करा रहा है। टेस्ट जांच रिपोर्ट आने के बाद ही श्रद्धालुओं और साधुओं को एंट्री मिल रही है और पॉजिटिव रिपोर्ट वालों को आइसोलेशन सेंटर ले जाया जाता है। कलकत्ता हाईकोर्ट ने मेले के दौरान कोरोना नियमों का सख्ती से पालन करने के निर्देश दिए हैं। यूपी के गौतम बुद्ध नगर में कोरोना मरीजों की संख्या में तेजी से इजाफा हो रहा है। कोरोना की चपेट में डॉक्टर, स्वास्थ्यकर्मी, मेडिकल छात्र भी आ गए हैं। ग्रेटर नोएडा के जिम्स अस्पताल में 5 डॉक्टर्स और 6 छात्र कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। बढ़ते संक्रमण के मामलों को देखते हुए आम मरीजों के लिए OPD बंद कर दी गई है।
पूरी दुनिया में पिछले 24 घंटे में करीब 27 लाख नए कोरोना केस मिले हैं और 6,369 लोगों की मौत हुई है। अमेरिका में एक बार फिर सबसे ज्यादा 8,49,000 केस मिले हैं। फ्रांस में 3,28,000, ब्रिटेन में 1,78,000, स्पेन में 1,15,000, अर्जेंटीना में 1,10,000 और इटली में 1,08,000 कोरोना संक्रमित मिले हैं। कोरोना वायरस का ओमिक्रॉन वेरिएंट अब विकराल रूप ले रहा है। पूरी दुनिया में इसके मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। यूरोप में 18 और अफ्रीका में 7 देशों सहित कुल 34 देशों ने इस हफ्ते रिकॉर्ड केस दर्ज किए। इसके पीछे का कारण तेजी से फैलने वाला ओमिक्रॉन वेरिएंट है। कोरोना के चलते दुनिया भर में अब तक 30 करोड़ से ज्यादा इससे संक्रमित हुए हैं। इटली में कोरोना जमकर कहर मचा रहा है। वहां के स्वास्थ्य मंत्रालय ने शनिवार को कोरोना के 184 मरीजों की मौत रिपोर्ट की है। स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक इटली में पिछले कुछ दिनों से रोजाना लाखों मामले सामने आ रहे हैं, जिससे प्रशासन में हड़कंप मचा हुआ है।
पीएम की सुरक्षा में चूक पर पंजाब पुलिस और सीएम चन्नी के दावों की खुली पोल। कहां शराब माफिया ने की एयरफोर्स के ऑफिसर की हत्या, कहां प्रयागराज और वाराणसी के अस्पतालों में हंगामा हुआ और आईजीआई एयरपोर्ट पर कितने किलो गोल्ड हुआ बरामद। देश की सभी अहम खबरों को जानते हैं टॉप 9 देश प्रदेश में।
पंजाब के फिरोजपुर में पीएम की सिक्योरिटी लैप्स पर बड़ा खुलासा हुआ है। पीएम के दौरे का रूट पंजाब पुलिस ने ही तैयार किया था। इसमें सड़क यात्रा का भी जिक्र था। इस बीच फिरोजपुर के एसएसपी हरमनदीप सिंह हंस का तबादला कर दिया गया है। राज्य के डीजीपी भी बदल गए हैं। बिहार के पूर्वी चंपारण में रास्ते की विवाद को लेकर एयरफोर्स के अफसर आलोक तिवारी की चाकू मारकर हत्या कर दी गई। घटना संग्रामपुर थाना क्षेत्र के घुसियार बिन टोली का है। परिजनों ने बताया उनकी जमीन से होकर शराब माफिया आते जाते थे। जब उन्होंने विरोध किया तो चाकू से गोदकर हत्या कर दी गई। यूपी के प्रयागराज में स्वरूप रानी अस्पताल में एक दबंग डॉक्टर से परेशान वार्ड बॉय और नर्सों ने कल जबरदस्त विरोध प्रदर्शन किया। डॉक्टर पर आए दिन नर्सों के साथ बदसलूकी का आरोप है। एक दिन पहले ही डॉक्टर ने एक वार्ड बॉय को थप्पड़ भी जड़ दिया था। आरोपी डॉक्टर के खिलाफ अस्पताल के डिप्टी सुप्रिंटेंडेंट गौतम त्रिपाठी के साथ भी मारपीट का मुकदमा दर्ज हुआ था।
डॉक्टर मुकुल मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद।
वहीं बीएचयू के सर सुंदरलाल अस्पताल के मेडिकल सुप्रिंटेंडेंट पर मारपीट का आरोप लगाते हुए कल नर्सों ने जमकर हंगामा किया और धरने पर बैठ गईं। मेडिकल सुप्रिंटेंडेंट पर एक नर्स को थप्पड़ मारने का आरोप है। नर्सों की हड़ताल के दौरान इमरजेंसी व्यवस्था भी चरमरा गई। दिल्ली के आईजीआई एयरपोर्ट पर तैनात एयर कस्टम की टीम ने सोना तस्करी के आरोप में एक यात्री को गिरफ्तार किया है। उसके पास से 2 किलो 330 ग्राम सोने की चैन बरामद हुई है। यात्री पैंट के बेल्ट में बांधकर ये चैन दुबई से दिल्ली ला रहा था। बरामद सोने की कीमत करीब 1 करोड़ रुपए है। आरोपी पहले 4 बार अपनी कोशिश में कामयाब हो चुका था। नोएडा पुलिस ने thak-thak गिरोह के 3 सदस्यों को एनकाउंटर के बाद गिरफ्तार कर लिया है। बीती रात पुलिस को अपराधियों के आने की सूचना मिली थी। इसके बाद पुलिस ने सेक्टर 98 में नाकेबंदी की। अपराधियों ने जब पुलिस को देखा तो फायरिंग कर दी। जवाबी कार्रवाई में बदमाश घायल हो गए। ये लोग गाड़ियों के शीशे तोड़कर मोबाइल और लैपटॉप चोरी करते थे।
एमपी के इंदौर में हेयर स्टाइलिस्ट जावेद हबीब के फ्रेंचाइजी सैलून पर करनी सेना ने प्रदर्शन किया। हालांकि प्रदर्शन से पहले ही संचालक ने सैलून से जावेद हबीब का नाम हटा दिया था। यूपी के मुजफ्फरनगर में महिला के बालों में थूकने की घटना के बाद जावेद हबीब के खिलाफ प्रदर्शन हो रहे हैं। चुनाव आचार संहिता लगते ही प्रशासन ने सियासी दलों के बैनर पोस्टर हटाने शुरू कर दिए हैं। लखनऊ में नगर निगम ने हजरतगंज चौराहे पर लगे बीजेपी के पोस्टर को हटा दिया। गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर समेत कई जिलों में कल होर्डिंग बैनर हटाए गए। दिल्ली एनसीआर में हुई झमाझम बारिश ने ठंड में भी बारिश के जल भराव की याद दिला दी है। ये तस्वीरें गुरुग्राम की हैं, जहां इस तरह से पानी भर गया है जैसे बारिश के मौसम में होता है। 2 दिनों से जारी बरसात ने ठिठुरन तो बढ़ाई ही, जल भराव से मुश्किलें भी कई गुना बढ़ गई हैं।
बर्फीले दानव ने कहा छीन ली 37 जिंदगियां, गाड़ियों में कैसे दफन हो गए पर्यटक। भारी बर्फबारी के बीच भी हिंद जवानों का जोश हाई है। बर्फबारी ने कैसे बढ़ाई पर्यटकों की मस्ती, सफेद चादर में लिपटे पहाड़ों की खूबसूरती और बर्फ से बढ़ी मुसीबत से जुड़ी सभी खबरों के लिए देखिए टॉप 9 बर्फीला अटैक।
पाकिस्तान में रावलपिंडी के मर्री शहर से दिल दहलाने वाली तस्वीर सामने आई है। यहां भारी बर्फबारी की वजह से 37 सैलानी जिंदा दफन हो गए। भारी बर्फबारी से पर्यटकों की कारें दब गई और आगे नहीं बढ़ सकी। राहत और बचाव दल समय से न पहुंचने के कारण लोग कारों के अंदर घुटन और ठंड से मर गए। मर्री शहर में हुए इस हादसे के कई दर्दनाक वीडियो सामने आए हैं। यहां 1000 से ज्यादा गाड़ियां घंटों बर्फ में दबी रही और लोग अंदर बंद रहे। गाड़ी में बैठे बैठे लोग वहीं जम गए। इनमें कई महिलाएं और बच्चे भी शामिल हैं। हालांकि करीब 1100 लोगों को बचाया गया है। जम्मू कश्मीर के राजौरी में भारी बर्फबारी के बीच पर्यटक खूब मस्ती कर रहे हैं। यहाँ पहाड़ों पर चारों तरफ सफेद चादर बिछी हुई है, जिसकी खूबसूरती निहारते लोग दूर दूर से आते हैं। पर्यटक इस बर्फबारी का जमकर लुत्फ ले रहे हैं। हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला में जारी बर्फबारी ने पर्यटकों के चेहरे खिला दिए हैं। काफी दिनों से लोग यहां बर्फबारी का इंतजार कर रहे थे। शिमला के कुफरी, नारकंडा सहित ऊंचाई वाले इलाकों में बीते कई दिनों से बर्फबारी हो रही थी, लेकिन शहर के लोग बेसब्री से बर्फबारी का इंतजार कर रहे थे। ये कल पूरा हो गया। भारी बर्फबारी ने प्रशासन और पर्यटकों की मुसीबत बढ़ा दी है। अटल टनल बंद होने के चलते हिमाचल प्रदेश के मनाली में सैकड़ों पर्यटक फंस गए थे। इसके बाद जिला प्रशासन और स्थानीय लोगों ने पर्यटकों को सुरक्षित स्थानों तक पहुंचाया। इस दौरान काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ा। हिमाचल के प्रसिद्ध पर्यटन स्थल डलहौजी में कल शाम से लगातार भारी बर्फबारी हो रही है। मकानों और पेड़ पौधों पर सिर्फ बर्फ ही बर्फ दिखाई दे रही है। भारी बर्फबारी में तापमान में काफी गिरावट आ गई है और प्रचंड ठंड पड़ रही है। हालांकि इस बर्फबारी को देखकर पर्यटकों के चेहरे खिल गए हैं। जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में भारी बर्फबारी का लुत्फ उठा रहे कई पर्यटक बर्फीले तूफान की चपेट में फंस गए। जल्द ही प्रशासन की टीम मौके पर पहुंची और लोगों को स्नो स्कूटर के जरिए बाहर निकाला।
तमाम बच्चों को और टूरिस्ट को हम कोशिश कर रहे यहाँ से निकालने की।
जम्मू कश्मीर के पुंछ में एक महिला और उसकी बेटी बर्फीले तूफान में फंस गई। इसके बाद उन्हें कड़ी मशक्कत के बाद बचाया जा सका। महिला अपनी 10 साल की बेटी के साथ पानी लेकर जा रही थी। इसी दौरान बर्फीले तूफान की चपेट में आ गई। दोनों बर्फ के नीचे दब गए थे। अब उनकी हालत स्थिर है।
पड़ोसी देश चीन क्यों कर रहा है लद्दाख से अरुणाचल तक भारत को घेरने की कोशिश? दिल्ली पुलिस ने पाकिस्तान की कौन सी साजिश को किया नाकाम और चीन में तोड़ी गई भगवान बुद्ध की विशाल प्रतिमा, बौद्ध भिक्षुओं की पिटाई भी की गई। पड़ोसी दुश्मन देशों से जुड़ी खबरों के लिए देखिए टॉप 9 चीन पाक साजिश।
दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने पाकिस्तान की नापाक साजिश का भंडाफोड़ किया है। इसके तहत कुछ ऐसे ट्विटर अकाउंट के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है जिन्हें पाकिस्तान में बनाया गया और उनका इस्तेमाल भारत में धार्मिक सौहार्द और आपसी भाईचारा बिगाड़ने के लिए किया गया था। इसके जरिए दिखाया जा रहा था कि सेना से सिखों को हटाया जा रहा है। दिल्ली पुलिस ने सभी अकाउंट्स को ब्लॉक भी कर दिया है। पीटीआई में फंड घोटाले के बाद इमरान खान पर विपक्ष लगातार हमला कर रहा है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के नेता और पूर्व प्रधानमंत्री नवाज शरीफ ने प्रधानमंत्री इमरान खान पर जमकर हमला किया और कहा कि इमरान खान को देश के सामने बेनकाब करना चाहिए। नवाज शरीफ के मुताबिक जब तक इमरान कुर्सी न छोड़े तब तक इस मुद्दे को छोड़ना नहीं है। पाकिस्तान के आर्थिक हालात बिगड़ते जा रहे हैं। पाक प्रधानमंत्री ने खुद इस बात को स्वीकार किया है। इमरान खान के मुताबिक देश गंभीर मुद्रास्फीति का सामना कर रहा है। ऐसे में तहरीक इंसाफ सरकार के लिए अगले 3 महीने काफी चिंताजनक हो सकते हैं। यहाँ की कंगाली की खबरें आए दिन आती रहती हैं। पाकिस्तान की कंगाली से जुड़ी खबरें रोजाना सामने आती रहती हैं, लेकिन आजकल पाकिस्तान के कई हिस्सों में हो रही बारिश ने पाकिस्तानी हुकूमत की व्यवस्थाओं की भी पोल खोलकर रख दी है। यहाँ बारिश की वजह से पाकिस्तान के संसद भवन की छत टपकने लगी, जिसके बाद वहाँ की बदहाली की एक और तस्वीर दुनिया के सामने आ गई। पाकिस्तान की सेना पड़ोसियों ही नहीं अपने लोगों के खिलाफ ही काम करती है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नेवी के सेलिंग क्लब और फार्म हाउस को अवैध घोषित कर 3 हफ्ते में गिराने का आदेश दिया है। अदालत ने पूर्व नौसेना प्रमुख जफर महमूद अब्बासी और अन्य लोगों के खिलाफ आपराधिक कार्रवाई शुरू करने का भी निर्देश दिए हैं। पाकिस्तान में क्रिप्टो करेंसी के कारोबार में एक बड़े घोटाले का खुलासा हुआ है। पाकिस्तान की फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की साइबर सेल के मुताबिक ये लाखों डॉलर का घोटाला है। लोगों को इसके जरिए करीब 10 करोड़ डॉलर का चूना लगाया गया है। मामले में क्रिप्टो करेंसी के कारोबार से जुड़ी एक चर्चित कंपनी बिनांस को नोटिस जारी किया गया है। चीन भारत के खिलाफ अपनी साजिशों से बाज नहीं आ रहा है। लद्दाख से अरुणाचल प्रदेश तक भारत को घेरने की कोशिश में जुटा चीन अब बंगाल की खाड़ी में अपनी उपस्थिति बढ़ा रहा है। इसके लिए चीन ने बांग्लादेश और म्यांमार को घेरना शुरू कर दिया है। बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत म्यांमार में बड़ा निवेश किया है। तख्तापलट के बाद सत्ता पर काबिज म्यांमार की सेना को भी चीन का संरक्षण प्राप्त है। चीन की तानाशाही एक बार फिर सामने आई है। एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि चीन ने भगवान बुद्ध की एक विशाल प्रतिमा को तोड़ दिया है। इतना ही नहीं, सिचुआन क्षेत्र में चीनी प्रशासन ने कई तिब्बती भिक्षुओं को गिरफ्तार कर सिर्फ इसलिए पीटा कि उसे शक था कि उन्होंने ड्रैगन की मूर्ति तोड़ने की करतूत के बारे में लोगों को बताया है। लुओ काउंटी में चीन ने 99 फुट ऊंची बुद्ध मूर्ति को नष्ट कर दिया है।
चीन में उइगर मुस्लिम पर अत्याचार का एक और मामला सामने आया है। पश्चिमी शिनजियांग में एक महिला पर बच्चों को धार्मिक शिक्षा देने और कुरान की कुछ प्रतियां छुपाने का आरोप लगा। महिला को 4 साल की सजा सुनाई गई है। इस महिला को 2017 में ही अधिकारी घर से उठाकर ले गए थे।
परवाह देश की, सोमवार से शुक्रवार रात 10 बजे TV9 Bharatvarsh पर।